हेलो एवरीवन आपका फिर से स्वागत है एकनॉमिक सर्वे चत्यस गड़का जो 2022-23 का है इस पर हमारी सिरीज चल रही है तीन लेक्चर डल चुके हैं और कुछ अंतराल हो गया था कुछ पर्सनल रिजन्स के कारण मैं लेक्चर नहीं कर पा रहा था अब इस वीक के भीतर ज कि हम एकनॉमिक सर्वे का सीथे kruks निकाल कर आपके साथ डिसकस कर रहे हैं और इसके PDF हमारे टेलिग्राम चैनल में हम शेयर कर रहे हैं तेलिग्राम चैनल की लिंक जो है वो आपको मिल जाएगी description में इसके अलावा description में हमारा application भी है play store पर google android play store पर जिसे आप download करके online भी अगर आपको lectures लेना है online test series लेना है सबसे किफाईती दामों में जो कि यह आप जाकर वहाँ से purchase कर सकते हैं और economic survey free of cost आप जाकर download कर सकते हैं कोई ज़रुत नहीं market से purchase करने की to the point हम lectures 20 minute जादा से जादा 20 minute 10 minute के lectures बना रहे हैं और साथ में आप अगर यह जो पीपीटी है PDF form में मैं share कर रहा हूं इसे आप download करके साथ में जो अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं और जैसे की prelims के भी last year के marks आ चुके हैं तो आप जाकर download करके चेक कर सकते हैं अपने रोल नंबर के अनुसार दिये गये हैं कल ही चार तारिक को ही जो है upload हुए website में तो उसे आप जाकर देख सकते हैं आपकी गल्तियां कहां हुई थी यह बहुत अच्छे से आप सुधार सकते हैं आप अपने आपको जज कर पाएंगे कहां क्या मिस्टेक हुई थी किसे आप से नंबर मिले हैं तो जाकर मार्क्स जरूर देखिए और बिना टाइम गवाए हम आते हैं सिधे आज के लेक्चर पर जो कि हमारा चौथा लेक्चर है सार्वजनिक वितरंट प्रणाली या फिर चण्भी इस में तो पीडियैस या जो फढलिक डिस्तिर्वजियूजन system है यह 36 गड का जो है काफी समय से काफी इंप्रूर्टेंट प्शन रहा और काफी नेशनल लेवल पर या राश्री लेवल पर भी काफी चर्चा में रहा है क्योंकि हमारा PDS सिस्टम या जो सारजनिक वित्रण प्रणाली है काफी citizen centric है काफी जादा जो है नागरिकों के फायदे के लिए इसमें प्राउधान किये गए और जो basic अगर बोला जाए सारजनिक वित्रण प्रणाली या फिर आपका जो राश सब्के के लोग हैं जो फूल भूत जो सुविधाय हैं जो आपके खान-पान से संबंदित है पॉस्टिक आहार से संबंदित है वो जो एफर्ट नहीं कर सकते तो उसके लिए जो है सब्सिडाइस प्रेट में government जो है PDS सिस्टम के थुरू या सारजनिक वित्रण प्रणाली के थुरू एविलेबल कराती है एक तरीके से खाद्य सुरक्षा सुनिक्षित करी जाती है आपका सारजनिक वित्रण प्रणाली के द्वारा मतलब food security जो है एश्योर की जाती है public distribution system के थुरू मैं कोशिश करूंगा कि bilingual firm में जो है आपको lecture deliver करूं ताकि दोनों ही medium के है वो देखते हैं implementation या कार्यानवयन बोल रहा है तो इसमें अगर हम देखे implementation या कार्यानवयन में सबसे पहला चीज जो बोल रहा है food security या खाद्य सुरक्षा की बात हो रही है food security या खाद्य सुरक्षा अब भी मैंने बोला सार्वजनिक वित्रण प्रणाली के द्वारा ज जो नागरिक को सुविधाय नहीं मिल पा रही है वो भी इसे मिल सके और यह एक कहा जाए तो समाजवादी पहलू है social list है ना हम पढ़ते हैं हमारी प्रस्तावना उसे मिलता है समाजवाद या समाजवादी देश है हमारा socialist पहलू है हमारे समिधान में मैंशन है food security अपने न समाज के कमजोर वर्गों को प्रदाय किया जाता है जैसे अभी मैंने कहा जो पिछड़े तपके के हैं उनको में स्ट्रीम में लाना है चाहे में चीज तो खाद दी ही है अगर food security अच्छी रहेगी तो आपका जो वर्क फोर्स है वो भी बेटर रहेगी जो कारे शक्ति या क पाफी ज्यादा थी वो टॉपिक आएगा स्पेसिफिकली स्वास्तिपाला उसमें हम डिसकस करेंगे और कुपोशन के बारे में पहले भी हमने डिसकस किया है तो ध्यान रखेंगे जो कमजोर तपके के लोग हैं उनकी रियायती दरों में या फिर subsidized rate में जो है खाद्यान एवं आवश्यक वस्तुमें प्रदाय करने की इसकीम है इसमें क्या किया तो खाद्यान मतलब आपका food grains, चक्कर, कैरोसीन, नमक, चना, आदी का वितरण, खाद्यान, नागरिक, आपूर्ती एवं उपभोकता, संरक्षन, विभाग द्वारा जो है ये किया जाता है तो ध् संचालन जो होता है पूरा PDS सिस्टम जो है वो किस तरह संचालित होता है तो इसके कुछ प्रदाय सेंटर है ये डिस्रिब्यूशन सेंटर है इनकी संख्या ये पेपर में कई बार प्री में पूछा जाता है तो 138 है, 2022-23 के economic survey में ऐसा दिया गया है तो आपको ये याद र 2022 तक के एक साल पहले की बात है तो 13507 है, ग्रामीन इस तर पर देखेंगे तो किता है 11829, ग्रामीन खेतर में जो है राशन कार्ट की संख्या भी हमें जादा मिलेगी और शहरी खेतर में ये किता है तो 1678 है ध्यान रखेंगे, अब ये जो पूरा सिस्टम है, ये सिस्टम चलता है किस पर? राशन कार्ट पर, आप अगर जाएंगे तो आपको वैसे ही नहीं मिल जाएगा, अगर राशन कार्ट है, उसी आधार पर आपको सब्सिडाइज रेट में जो है, ये सारी सामगरी मिलेगी, तो 36 गड़ में खुल इतने राशन कार्ट जारी हो चुके है, 72 ये भी पूछा जा चुका है, ऐसे प्रशन तो आपको ये आँकड़े ध्यान रखने हैं, अब 36 गड़ में हमारा खुद का मैंने बोला था हमारा PDS सिस्टम काफी, नैशनल लेवल पर भी, राश्री लेवल पर भी काफी न्यूज में रहा, सुर्खियों में रहा, क्योंकि ऐसी कुछ schemes लाई गए जो कि ऐसा करने वाला ये देश का प्रथम राज्य था, आध्य सुरक्षा या फिर food security के लिए लोगों के क्या सरकार द्वारा किया गया तो उसके लिए अधिनियम लाया गया था, याद रखेंगे, 2012 में, नैशनल तो इससे प्रदेश के गरीब वा जरूरत मंदों को जो है भोजन का अधिकार सुनिश्चित हो जाता है, ना right to food, क्योंकि आर्टिकल 21 भी हमारा कहता है, right to life, जिसके अंतरगत कई बार समय समय पर सुप्रीम कोर्ट ने कई सारे अधिकार इसके अंतरगत लाएं हैं, तो वैसी एक व्यक्ति का एक individual का भोजन क अधिकार सुनिश्चित करता है, यह अधिनियम, यह ना guarantee देता है, ठीक, पातरता अनुसार जो है राशन सामगरी उपलब्द कराने वाला यह देश का प्रथम राज्य है, यह धियान रखेंगे, राशन कार्ड को हम देखेंगे, कई category में divide किया गया, वर्गी करंड किया ग की खादिय सुरक्षा सुनिश्चित की जाती है, यह राश्ट्र का खादिय सुरक्षा अधिनियम, 2013 में जो लागू हुआ था, UPA की government थी उस समय केंदर में, तो UPA की government के आने के पूर्व ही जो है इसे लागू कर दिया गया था, तो ध्यान रखेंगे, कुछ आकडे जो उस लाभानवित होती है, लेया लगभग, जो है, दो करोड के आसपास, जो है, डिरेक्ट टार्गेटिंग हो जाती है, वही पर अगर बोले, तो जो आपका 36 गड़ का कानून है, इसमें 62.96, यह आखड़ा थोड़ा सा, मैं चेक करके आपको बताऊंगा, दो करोड़ वाला, यह ध्यान रखेंगे, 70% जनसंख्या जो इससे लाभानवित हो जाती है, जो केंद्र का अधिनियम है, और ध्यान रखेंगे, राज जी का जो है, इससे 62.96 लाख जनसंख्या जो है, लाभानवित हो रही है, बेनिफीशियरी है, ध्यान रखेंगे इस चीज को, यह बेनिफ पर जो ऐसा वर्गी करण किया गया है तो इसको आप धैर इसे पढ़ लेंगे एक बार में जो ही पूरा याद हो जाएगा तो सबसे पहले राशन कार्ड के जो है जो मुख्य टाइपस हैं आपको ध्यान रखना है पांच इसमें से अंतियोदय हैं अंतियोदय के बाद आता है प्रात्मिक्ता फिर एकल निराश्रित निशक्त जन और सामान्य सामान्य को बोला जा सकता है एपियल या फिर अबव पावर्टी लाइन और ये सारे जो है ये आपके बीपियल में आ सकते हैं तो हमारे राज्य में अभी पूर्व की जो सरकार थी उनके द्वारा जो हर व् लिखान रखना है सबसे ज़्यादा benefits कहां मिल रहें अंतियोदय परिवार में इसमें तीन चीजों में आपको खाद्य सामगरी मिलेगी सबसे पहले राइस या फिर चावल है ना फिर ग्राम बोले तो चना है ना ग्राम बोले तो चना refined iodized नमक ये तीन चीजों पर मिल रही है अब ये तीन चीजों में चावल जो है ये लगभग 35 किलो परती माह मिलता है किस दर पर मिलता है तो एक रुपे पर केजी की दर से मतलब 35 रुपे में महिने का 35 किलो चावल अंतियोदय परिवार राशनकार धारी को जो है मिल जाता है चना जो है दो किलो पर फैमली को मिलता है और इस्पेशली जो आपका शेडियूल एरिया अनुसूचित छेत्र या आपका माड़ा एरिया है वहाँ पर और ये किस रेट पर मिलता है तो पांच रुपे पर केजी की दर से वहीं पर अगर मैं बोलू रिफाइंड आवडाइ से नमट आपका सेडियो र abuse 100 क रहा और नौन डरन कीघinator केजी पर मिल रहा है और और वहीं पर जो जो घैर सानुसूचित छेत्र में वहां पर एक केजी पर लिफार इसकी बाद आते हैं हम acts में तो प्रात्मिक्टा पर emission तो तो प्रात्मिक्ता में भी वही चीज़े मिल रही है फिर से ठीक बस इसमें और रेट भी सेम है ठीक quantity different हो रही है बदल रही है कहां बदल रही है अच्छे यह ग्राम का है द्यान रखेंगे थोड़ा test kg تو 25 kg diab मिलेगाद तेंशे पांच केजी my टो 25 में प्रतिर्व 50 मिलेगा तीन से 5 हें तो 35 kg पर मनों पांच भेक्ति से ऐगर जादा है फैमिली में तो प्रति सदस्य को साथ केजी प्रति माहाग का क्या मिलेगा चावल मिलेगा तो आपको ये फैक्ट याद रखना है यहीं पर है ना बाकी 35 केजी 2 केजी है यहाँ पर 10 केजी 20 केजी 35 केजी और 7 केजी मिलेगा प्रती सदस्य के आधार पर रेट सेम्-टू-शेम वहीं है एकल निराशृत पर आते हैं सिंगल तो झो एकल निराशृत है उसे सर्फ रा Soul केजी पर अगलरे है और येवी कह मिल राएं Kids रेट पर मिल रहा है तो एक व्यक्ति के लिए 10 केजी, दो व्यक्ति के लिए 20 केजी और 3 से 5 व्यक्ति अगर है परिवार में तो उसके लिए 10 रुपए पर केजी के हिसाब से राइस या चावल मिलेगा तो यह आप जो पीडियेफ डाउनलोड करेंगे उसमें से आसानी से देख लेंगे और एक बार में याद हो जाएगा आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी इसको मैंने लिख दिया है इसमें कुछ जो नोट है आपको ध्यान रखना है नोट यह है कि चने की पात्रता जो है राजी की अनुसूचित छेत्रों और माड़ा छेत्र में निवास करने वाले समस्त अन्तियोदय और प्रात्मिक ता राशनकार्ड धारी परिवारों को होगी जो शिडियूल या फिर माड़ा एरिया हमारे प्रदेश में वहां पर जो है चने की पात्रता मिलेगी चाहे वो अन्तियोदय परिवार हो या प्रात्मिक ता पीछे हमने देख लिया दोनों को मिल रही है इसके अलाबा उपरोक्त सामेग्री के अतिरिक्ट अंतियोदय और प्रात्मिक ता परिवारों को प्रती राशनकार्ड 17 रुपे पर केजी की दर से जो है एक केजी शक्कर की भी पात्रता है तो एक केजी शक्कर अगर इनको लेना है कौन से कौन से अंतियोदय और प्राचनिक्ता परिवारों को तो सत्रा रुपए पर केजी के हिसाब से शक्कर भी उपलब्द है ठीक बस्तर के जो जिले हैं वहाँ पर ये पांच जो आपके कार्ड धारी है राचन कार्ड धारी उनको जो है 17 केजी की दर से 17 रुपए पर केजी की दर से 2 किलो गुड़ की भी पातरता है ये शक्कर और बस्तर में जो है गुड़ मिलेगा ध्यान रखेंगे गुड़ ज्यादा न्यूट्रिटिव वेल्यू है आयरन और सारी चीजे मिलती है बस्तर छेतर में पोशन अगर जादा है तो उसके लिए ये जादा बेटर है इसके अलावा आंतियोदे और प्रात्मिक्ता परिवारव में जो राशनकार धारी जो है उनको केरोसेन मिट्टी तेल की भी जो है पातरता है तो ध्यान रखेंगे सिंपल सिंपल अपने निकाल के रिख दिया एक बार रीड मारेंगे ध्यान रहे जाएगा ठीक आगे अभी जो है मैंने जोसे बताया कि राजी की जो पूर्व सरकार थी उनने सभी के लिए जो है पीडियेस सिस्टम कर दिया गया तो इससे क्या कहा जा रहा है यूनिवर्सल पीडियेस या फिर सार्व भौम सार्वजनिक वितरन प्रणाली तो यह जो पीडियेस कर दिया गया है सभी व्यक्ति के लिए सभी परिवारों को खाद्य सुरक्षा प्रदान की जाएगी तो यह 2 अक्टूबर 2019 से चालू की गई है यह प्रक्रिया और इसमें जो है आपके टेक्सपेयर और नॉन टेक्सपेयर दोनों को शामिल किया गया मतलब करदाता प्लस गैर करदाता है न दोनों को जो है इस दाइरे में ला दिया गया है और वर्तमान में इसको क्या यूपीडियस के नाम से चलाया जा रहा है तो ध्यान रखेंगे यह पूरा इससे संबंदित कुछ फैक्ट है जो ध्यान रखना है कम से कम आपको यह फैक्ट तो बिलकुल ध्यान रखना है 72.71 लेक जो है हमारे हाँ सबसे ज़्यादा जो है राशन कार्ड इशू हो चुके हैं नॉवंबर 2022 की स्थिती में अब आपको जो है इसमें कम से कम आप यह ध्यान रख लीजिए कि सरवाधिक किसमें है तो प्रात्मिक्ता में 48.53 सेकेंड नंबर पर आप देखेंगे तो अंतियोदय है 14.43 लेक उसके बाद आ जाता है हमारा सामान्य परिवार 9.22 लेक जब से अक्टूबर 2019 से चालू हुआ तब से इसके बाद आता है एकल निराश्रित फिर है निशक्त जन तो आप कम से कम इसका एक डिसेंडिंग और्डर याद रख लेंगे एक दो तीन चार पांच जरूर याद रखतें करी बार ऐसी भी चीज़ें पूछ ली जा सकती है सरवाधिक प्रात्मिक्ता परिवार जो है वह वाले राशन कार्ड इशूड है ठीक तो यहां पर कुछ फैक्ट हो गए इसे आ साथ में यह है MSP minimum support price या फिर न्यूनितम समर्थन मूले हमारे हां जो है जैसे खाद्य सुरक्षा प्रवाइट की जा रही है नागरीकों को उसी द्वारा जो हमारे किसान हैं क्रिशक है जो वह उत्पादन करते हैं तो उनके उत्पादन या उत्पाद जो हुआ है उसको भ नाज और आपका इसके अलावा हमारी जो ऑईल सीट्स हैं या फिर दलहन या फिर तिलहन फसले हैं यह सब जो मिलाके रभी और खरीफ में कुछ 26-27 के आसपस सरकार द्वारा जो है खरीदी की जाती है और सरकार जो इसे खरीदती है किसके लिए तो खाद्य सुरक्षा के ल जाता है तो सरकार जो है सीक्योरिटी देती है कि इस आधार पर हम खरीद लेंगे तो यह रबी और खरीफ दोनों फसलों के लिए सरकार द्वारा दिया जाता है इसे जो केंदर सरकार द्वारा निर्धारित किया जाता है इसे जो है CACP Commission on Agriculture Cost and Prices क्रिशी के लिए जो है आपका जो भी cost और price होगा उसके लिए एक ये आयोग है तो ये आयोग जो है suggest करता है मंत्राले को और मंत्राले इस पर मंथन करने के बाद जो इसे जारी करता है तो ये हमने देखा है कि पैडी या पिर आपका जो धान है पिछले वर्ष यह 2040 रुपए में था इस वर्ष जो है यह 2183 रुपए में है तो ध्यान रखेंगे 2183 और इसमें पिछले वर्ष की तुलना में कित्ती तो 143 रुपीज की जो है इंक्रीज हुई है धान सामान यह वहीं धान ग्रेड ए अगर बोलूं तो यह आपका इसमें 2014 15 का 22 23 23 चुबिस का तो आपको कम से कम 22 23 का तो कुछ कुछ तो बिल्कुल ध्यान रखना और 23 चुबिस का भी ध्यान रखना यह जो ग्रेड वाला धान है वह 2060 में था पिछले साल इसमें 143 रुपीज की इसमें भी ब्रद्धी हुई है और यह कित्ता हो गया तो 20, 0, 3 हो चुका है तो ध्यान रखेंगे इसके अलावा जुआर का दिया है तो आपको आखड़ा याद रखना है जुआर बाजरा रागी और यह आपको इसलिए ध्यान रखना है क्योंकि हमारे यहां सरकार मिलेट्स मिशन चला रही है और इससे भी समंधित प्रशन पूछ जा सकते हैं तो आपको यह आखड़े याद रखना है कम से कम एक वर्ष के याद रख लीजिए और कित्ती वृद्धी हुए यह याद रखेंगे तो आपको जो है कैलकुलेशन करते बन जाएगा इसके अलावा मक्के का दिया है तूगर दाल का दिया है मूंग उड़द सिसमं का दिया हुआ है नियुकर और यह चार्ट को भूलेंगे जरूर पढ़के जाएंगे इससे प्रश्न बन सकते हैं प्रस्टा स्क्रीन में अभी नहीं दिख पा रहा हो काफी तोटा था मैंने डियेटली यह फिए की वेबसाइट से निकालके डाला है तो समय कम था इसे जैसे इसे अरेंज नहीं कर पाया तो इसे पीडिएफ जो आप डाउनलोड कर लेंगे टेलीग्राम चैनल से तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा ठीक तो आगे चलते हम और क्या है आगे इंपॉर्टेंट डेट्स जो इकनोमिक सर्वे के इस चैप्टर में दी गई हैं क्या बात कर रहा है धान खरीदी की तो पिछले वर्ष धान खरीदी की क्या तिथी थी वह दी गई तो ए हमारा जो पूरा धान खरीदी है वह प्रक्रिया का कंप्यूटरी करण कब से हुआ है तो 2007-2008 से हुआ है यह तिथी याद रखनी है हमारे हां जो है चावल उत्सव मनाया जाता है फरवरी 2008 से चालू किया गया हर महां यह मनाया जाता है यह एक तरीके से राज शासन द्वा से चालू हुआ है और साहत में ध्यान रखेंगे कि सलूगा यह तो नहीं पूछता है लकिन ध्यान रखनेंगे अगर पूछ लिया जाए पूछ तो आगे इसके अलावा एक WEBSITE हैं जन्भागी-दारी WEBSITE यह दिया हुआ तो नागरिकों से डाइरेक्ट समवाद नागरिकों से जो भी उनकी इशू है जो भी उनका दिक्कत है वो डिरेक्ट जो है गवर्नमेंट सौल करे इसलिए जो इससे चालू किया गया है तो एक नवीन प्रयोग है और कोई भी नागरिक जो इस वेबसाइट में जाके अपना निशुल्क पंजीकरण कर सकता है और पंजीयन के बाद इमेल के माध्यम से जो एक खाद्य विभाग से जो संबंदित शिक्षा इवं सुझाओ भेजने की सुविधा इसे उपलब्द होगी जो भी चीजों में दिक्कत है तो वो डिरेक्ट कम्निकेशन कर सकता है किसे तो विभाग से या डिपार्टमेंट से तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में जन भागीदारी वेबसाइट जो है खाद्य.CG.NIC आगे देखते हैं कुछ एवार्ट्स मिले हैं PDS में क्योंकि इसका पूरा पूरा कंप्यूटराइजेशन हो गया है आज की डेट में कंप्यू जिसमें होती होगी हेर फेर जो होती थी वो चीजें जो हैं खतम हुई इस कारण से भी हमारा जो पूरा PDS 36 का काफी चर्चा में था और हम अगर देखेंगे तो कभी पूछ लिया जाए पूछ लिया जाए तो भई ट्रांस्परेंसी है ना पारदर्शिता है दूसरा आप बूल सकोगे की कम्प्यूटराइज्ड है ना कि अभी उसके अलावर फर्स्ट monit है जिसने ऐसा डालु किया इसके अलावर आप और कया बूल सकते हो कि आप category wise जो है टारगेट करते हो है ना वर्गी क्रित करके जंसंखिया को टारगेट करके आप झो उनकी खादे सुरक्षा सुनिश्चित करते हो food security को जो है या खादे शुरक्षा को ensure करते हो ऐसे कई सारे point जो है आप discuss करके अपने दिमान में set कर सकते हैं और इसको आप मेंस में लिख सकते हैं बहुत अच्छे एवार्ड CSIEE Governance Award और CSIEE नहीलेंट इगवर्नेंस एवार्ड तो यह सारे पुरुसकार आपके computerization के बाद मिल चुके हैं ठीक ध्यान रखेंगे consumer price index CPI हमारे महंगाई मापने के जो है कुछ तरीका है या inflation मापने का कुछ तरीका है तो आप सबने सुना होगा inflation या मेंख़ाई के बारे में तो भरी महंगाई या inflation को हम दो तरीके से जो standardized हैं ऐसे तो पोक मूल सूचकांग लेकिन आज की स्थिती में जो है RBI द्वारा CPI का प्रयोग किया जाता है या फिर आपका जो खुद्रा मूल सूचकांग कहा जा सकता कंज्यूमर लेवल पर डैरिक्ट क्या महंगाई है जिसे हम महंगाई को टार्गेट कर सकें तो यह दिसेंबर 2022 का कुछ देटा दिया गया है तो यह रूरल अर्बन और मिक्स्ट तीन इस तर पर मापा जाता है ध्यान रखेंगे मतलब ग्रामीन चहरी और आपका सैयो तीन इस तर पर इसे मापा जाता है तो यह इसके कुछ आंकड़े दिये गया है अगर आपको याद हो सकते हैं तो बिल्कुल याद रखेंगे त्यस गड़ में भारत के कंपेरिजन में महंगाई कम दिख रही है ठीक तो ध्यान रखेंगे यह तथ्ये और इसके साथ की जो ही पीडियस वाला चेप्टर जो प्रमुक तथ्ये मुझे दिखे पीडियस वाले चेप्टर में वो मैंने आपके सामने रख दिये हैं उमीद है कि आपको इससे कुछ न कुछ ठीकने को मिल जाएगा और कुछ न कुछ पेपर में आ जाए चाहे प्री हो या मेंस हो तो इसे जरूर पढ़ें टैलीग्राम चैनल में जाएं और इसे डाउनलो सब्सक्राइशन में हैं तो इसके अलावा जो है 100 चैलेंज एक सीरीज चल रही है उसमें हम और एक दो नए सब्जेक्ट जल्द ही प्रारम करने वाले तो उसे भी आप देख सकते हैं इसके अलावा या लोक विद्ध पर है छोटा सा लेक्चेर होगा एकनॉमिक सर्वे का ही तो उसे भी जरूर देखें और इस वीक में आपका एकनॉमिक सर्वे मेरी गैरंटी है इसको पढ़के जाएंगे आपका कोई भी क्वेश्चन अगर आएगा वो बन जाएगा ठीक थैंक यू वेर